Students, एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो फाइनली स्टूडेंट्स, एग्जाम से एक दिन पहले आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ नोट्स बनाना और उसका टाइटल बताना। ये स्टूडेंट्स, रियली आज की वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और काफी ज्यादा डिमांडिंग वीडियो, जिसकी आप लोग काफी ज्यादा दिनों से डिमांड कर रहे थे। तो आज फाइनली हम सीखेंगे नोट्स बनाना और उसका टाइटल बनाना। अगर आप नोट्स बनाना सीख लेते हैं तो आपके चार नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे और ये चार नंबर आपके गिफ्ट के हैं। इसमें आपको बहुत ज्यादा मेहनत नहीं करना है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, क्योंकि notes Making बच्चों एक कला है। तो यहाँ पे आपको कलाकारी दिखाना है कि किस तरीके से नोट्स को बनाया जाता है और टाइटल कैसे बताया जाता है। ये चार नंबर आपको गिफ्ट के मिलने वाले हैं। बस हमारी एक एक बात जो बताएंगे उसको ध्यान से सुनिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, एक चीज मैं आपको एक्सप्लेन कराता हूं जिससे आपको समझ में आ जाए कि एक्चुअल में notes Making में करना क्या होता है और होता क्या होता है। देखो, जैसे कि आप कोई मूवी देखते हैं, तीन घंटे की आप मूवी देखते हैं, तीन घंटे की आपने मूवी देखी, उस मूवी को देखने के बाद आप उस मूवी की स्टोरी अपने फ्रेंड को सुनाते हैं, अपने दोस्त को उसकी स्टोरी सुनाते हैं, तो आप उसके मेन मेन डायलॉग बताते हैं। पूरी आप एक एक लाइन टू लाइन या वर्ड टू वर्ड स्टोरी तो आप नहीं सुना पाते हैं, लेकिन मेन जो डायलॉग होते हैं वो आप क्या करते हैं, अपने फ्रेंड को बताते हैं। तो ये मेन डायलॉग आपको याद भी रहते हैं, पूरी स्टोरी आपको वर्ड टू वर्ड याद नहीं रहती। ऐसे ही आपको एक पैसेज दिया जाता है, उस पैसेज में से आपसे कहा जाता है कि मेन मेन आप उसके पॉइंट्स को निकालिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को निकालिए, बाकी जो भी पैसेज है उसको वही छोड़ दीजिए, ठीक है। सिर्फ मेन पॉइंट्स को आपको पिक करना है और उनको आपको अलग से निकलना है। जिस तरह से आपने तीन घंटे की मूवी देखी, उस तीन घंटे की मूवी में आपने पंद्रह मिनट के जो मेन मेन डायलॉग्स हैं, जो कि पहले भी आ जाते हैं, प्रोमो जब आता है, तो उन मेन पॉइंट्स को ही आपको पिक करना है बस, और उनको आपको लिखना होता है। वही हमारे कहलाते हैं क्या, नोट्स कहलाते हैं, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे बुकिश लैंग्वेज के अकॉर्डिंग बताता हूं कि आपको यहाँ पे करना क्या है। पहले मैंने आपको तरीका बता दिया है कि ये ऐसा करना होता है, एक पैसेज दिया जाता है, उस पैसेज में से मेन मेन पॉइंट्स को निकाल के हमें लिखना होता है। अब देखो पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे इनको समझो जरा, नोट्स बनाना। एक चीज मैं क्लियर कर दूं, समरी बनाने को नहीं आती, सिर्फ नोट्स बनाने को आते हैं और टाइटल बनाने को आता है, जिसके आपको चार नंबर मिलेंगे, ठीक है। पहले पॉइंट को जरा ध्यान से पढ़ो, मैं आपको बताता हूं यहाँ पे करना क्या है। देखो बुकिश लैंग्वेज के अकॉर्डिंग सबसे पहले पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ के यह पता लगाया जाता है कि किस विषय वस्तु पर बात चल रही है, क्योंकि वही विषय वस्तु पैसेज का टाइटल या हेडिंग होती है। तो इस पॉइंट को मैं आपको क्लियर करता हूं। देखो आपको एक पैसेज दिया जाएगा, मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। देखो ये मैं तरीका आपको सिखाने वाला हूं, पहले समझ लीजिए। जैसे ये एक पैसेज है, ये पूरा का पूरा एक पैसेज है। ऐसा आपके एग्जाम में एक पैसेज आएगा और क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन में कहा जाएगा read the following passage carefully and make notes on it and give a suitable title. Summary वगैरह नहीं आती, आपको नोट्स बनाना है और आपको टाइटल प्रोवाइड कराना है, ठीक है। ऐसा आपको पैसेज मिलेगा, ठीक है। ये आपका जो क्वेश्चन नंबर रहता है वो सेकंड नंबर रहता है। अब सेट पे पेपर आएगा तो आगे पीछे हो सकता है, लेकिन रीडिंग स्किल जो आता है, रीडिंग स्किल का क्वेश्चन नंबर टू, ये मैं आपको क्लियर कर दूं, आप कंफ्यूज मत होना। रीडिंग स्किल यानी आपके पेपर का जो रीडिंग स्किल यानी फर्स्ट पोर्शन जो रहता है, ए वाला जो पोर्शन रहता है, इसका सेकंड नंबर का, दूसरा नंबर का जो क्वेश्चन होता है वो यही होता है। अब अगर सेट में पेपर आएगा तो क्वेश्चन के क्रम को चेंज कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन पढ़ के आप समझ लेना कि यहाँ पे करना क्या है, ठीक है। नोट्स पूछेंगे, टाइटल पूछेंगे। तो ये ऐसा पैसेज आएगा तो अब क्या करोगे पैसेज को देख के, देखो आपको पहला पॉइंट, पैसेज को बड़े केयरफुली आपको पढ़ के ये पता लगाना है कि पैसेज का टाइटल क्या है, किस बारे में बात चल रही है, किस विषय वस्तु पर पैसेज दिए गए, वही पैसेज का टाइटल या वही उसकी हेडिंग होती है। देखो आप जब रीड करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कौन सा वर्ड बार बार आ रहा है, किसके बारे में बात चल रही है। जैसे कि अगर मैं आपको एक डेमो बताऊं कि trees are very important for us, they give us food, vegetable, fruit, shade, we should not cut the trees, we should grow more trees, we should protect the trees. तो यहाँ पे क्या होगा, इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज होगा। लेकिन इतना इजी नहीं आता है, लेकिन मैं आपको हिंट कर रहा हूं कि जो बार, जो वर्ड बार बार आ रहा है, जिस विषय वस्तु पे बात चल रही है वही होता है। यानी कि टाइटल होता है किसी एक चैप्टर का नेम। तो आप स्टोरी रीड करते हैं तो हर एक चैप्टर का एक नाम होता है और हर एक मूवी का नेम भी होता है। तो भाई मूवी का नेम होता है तो वही मूवी का नेम, वही चैप्टर का नेम, उसी को कहते हैं टाइटल, हेडिंग। क्या कहते हैं? हेडिंग। तो आपको पैसेज को पढ़ के पता करना है कि पैसेज में किसके बारे में बताया है, ट्रीज के बारे में बताया है, एजुकेशन के बारे में बताया जा रहा है, या एनवायरनमेंट के बारे में बताया जा रहा है, पोल्यूशन के बारे में बताया जा रहा है, इंपॉर्टेंस ऑफ इंग्लिश के बारे में बताया जा रहा है, वैल्यू ऑफ टाइम के बारे में बताया जा रहा है, या किसी पर्सन के बारे में, किसी लीडर के बारे में बात चल रही है। तो इस तरह का जो भी पैसेज होगा उसमें से आपको पढ़ के ये पता लगाना है कि किस विषय वस्तु पे बात चल रही है, वही आप टाइटल और हेडिंग देंगे, इसका आपको एक नंबर मिलेगा, ठीक है। एक चीज और आपको याद रखना है, टाइटल ज्यादा बड़ा नहीं होता है, टाइटल ज्यादा से ज्यादा चार या पांच वर्ड में होना चाहिए, टाइटल बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। कभी-कभी पैसेज का टाइटल कहावत के तौर पर भी दिया जाता है, तो कभी-कभी कोई ईडियम, कोई प्रोवर्ब आया होता है तो वो भी टाइटल हो जाता है। जैसे कि honesty is the best policy, कोई एक पैसेज दिया उसमें ईमानदारी की कोई बात बताई तो honesty is the best policy proverb हो सकती है, होती है, वो हो सकता है। Prevention is better than cure, prevention is better than, united we stand divided we fall, इस तरह से कोई थॉट या कोई प्रोवर्ब, कोई कहावत भी टाइटल हो सकती है, ठीक है। ये भी पैसेज में आपको देख के पता लगाना है। ये तो हुई हमारी टाइटल वाली बात। अब टाइटल को देख के आपको आगे करना क्या है, देखो टाइटल लिखने के बाद पैसेज में ये पता लगाया जाता है कि आखिर टाइटल के बारे में क्या दिया है। हो सकता है टाइटल का महत्व बताया गया, उसकी इंपॉर्टेंस बताया हो, उसकी उपयोगिता, उसके इफेक्ट प्रभाव बताए हों, विषय वस्तु, profit and loss, advantage disadvantage, ये अगर बताए जा रहे हैं तो इन्हीं को हम सब टाइटल मानेंगे और इनके बारे में हम पॉइंट्स लिखेंगे। यानी हेडिंग के अंदर सब हेडिंग, हेडिंग के अंदर सब हेडिंग, टाइटल के अंदर सब टाइटल। लेकिन पता कैसे चलेगा? रीड करने के बाद पैसेज को हमें समझ में आएगा कि किसी चीज के एडवांटेज या डिसएडवांटेज। जैसे कि अर्ली राइजिंग, अर्ली राइजिंग के एडवांटेज और लेट राइजिंग के डिसएडवांटेज होंगे। टेलीविजन, भाई टेलीविजन के एडवांटेज भी हो सकते हैं, डिसएडवांटेज भी हो सकते हैं। टेलीविजन से आप नॉलेज भी ले सकते हैं, अच्छा खासा सीख सकते हैं। सोशल मीडिया एडवांटेज, डिसएडवांटेज, इस तरीके से आप पढ़ के पता लगाएंगे कि इसमें क्या हम सब हेडिंग या सब टाइटल देंगे, ठीक है। अब देखो लिखने का तरीका, सबसे पहले तो आपको टाइटल या हेडिंग लिख देना है, आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। टाइटल या हेडिंग डाल के जो नाम आए वो नाम आपको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। अब फिर आपको लिखना है नोट्स, क्वेश्चन में से ही नोट्स की स्पेलिंग देखना है, N O T E S notes लिखना है। अब आपको कुछ इस तरीके से ये आपको नोट्स बनाना है। आपने लिखा सब टाइटल, नंबर फर्स्ट डाला और इसके फर्स्ट का फर्स्ट, इस सब टाइटल, टाइटल के अंदर आपने एक पॉइंट लिखा, फिर फर्स्ट का सेकंड, फर्स्ट का थर्ड, बिल्कुल इसी तरह से लिखना है। सीरियल नंबर आपके ऐसे चलना चाहिए, सीरियल नंबर आपके यहाँ से यहाँ इधर कहीं नहीं आना चाहिए। आपको मेन पॉइंट जो है सब टाइटल इसका थोड़ा दूर लिखना है। इसके बाद आपको वन का वन, वन का टू, वन का थ्री, जैसे मैथ्स में जो यूनिट आती है ना, ये करना है। या फिर आप इसको ऐसा भी कर सकते हैं, इनको ना लिख के आप जैसे वन है तो आप फिर ये वाले नंबर डाल सकते हैं ऐसे डायरेक्टली वन टू रोमन थ्री ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड नंबर सब टाइटल, इसके ये दूसरा है, दूसरे का पहला, दूसरे का दूसरा, दूसरे का तीसरा, थर्ड, थर्ड का पहला, थर्ड का दूसरा, थर्ड का तीसरा, इस तरीके से आपको लिखना है। ये लिखने का तरीका देखो, पहले लिखना क्या है अभी आपको आगे पता चलेगा। लिखने का तरीका देखो, क्योंकि notes making is an art, notes बनाना एक कला है। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, इस तरीके से आपको लिखना है, पॉइंट के अंदर पॉइंट लिखना है, सब टाइटल आपको लिखना है। अब कुछ और बातें आपको याद रखना है कि नोट्स बनाने में वर्ड का आवश्यकता Abbreviation भी आपको यूज करना है। आपसे क्लियर क्वेश्चन में कह दिया जाता है कि वर्ड को एब्रीविएट करो। अच्छा, Abbreviation होता क्या है? Abbreviation मतलब होता है किसी वर्ड का संक्षिप्त रूप, उसको संक्षिप्त करना। जैसे कि डिस्ट्रिक्ट का डी I S T लिखते हो, गवर्नमेंट का जी ओ वी टी लिखते हो, डॉक्टर का डी आर लिखते हो, ये हमारा संक्षिप्त होता है। इसी को कहते हैं एब्रीविएट करना, वर्ड का Abbreviation करना।
तो Abbreviation आपको जरूर करना है, कैसे करेंगे इसके नियम भी यहाँ पे देख लीजिए। शब्दों के प्रारंभ के कुछ अक्षर लिखकर, यानी कि वर्ड्स के कुछ स्टार्टिंग लेटर को लिख देते हैं तो वो हमारा एब्रीविएट हो जाता है। देखो जैसे कि एग्जामिनेशन अगर आपके पैसेज में है तो आप इसको एग्जाम यूज कर सकते हैं अपने नोट्स में। एडजेक्टिव का एडीजे, सब एग्जाम्पल का ई एक्स, आंसर का ऐसा लिखते हैं ना हम लोग, तो इनको आप यूज करना है क्योंकि हमें शॉर्ट करके लिखना है। दूसरा तरीका, स्टार्टिंग के कुछ लेटर और लास्ट के कुछ लेटर, जैसे डिस्ट्रिक्ट का ऐसे डिस्ट्रिक्ट लिखा जाता है। अब आप लोग अगर डी आई एस टी ऐसे लिखते थे, अब मत लिखना, ये रॉन्ग होता है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट का लास्ट का टी भी आपको लिखना है, इंजीनियर का ऐसा लिखना। सारे वाउल्स को हटाकर डायरेक्टली हम लिख सकते हैं, डेवलपमेंट का ऐसे लिख सकते हैं, लर्नर का ऐसे लिख सकते हैं। कुछ कॉमन Abbreviation भी होते हैं, जैसे गवर्नमेंट, एडजेक्टिव, डॉक्टर, टीवी ऐसे लिखे जाते हैं ऐसे, ठीक है। तो ये एडजेक्टिव या जो Abbreviation है इनको आपको यूज करना है अपने नोट्स में। अब ये एक पैसेज है, इस पैसेज को आप केयरफुली पढ़ लेना, आपके एग्जाम में कोई सा भी पैसेज आ सकता है। यहां से देखो, dolphins are regarded as the friendliest creature in the sea and stories of them helping drowning sailor have been common since Roman time. ठीक है, ये पूरा पैसेज पढ़ लेना, आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। अभी आप नजर डालेंगे देखो डॉल्फिन, डॉल्फिन, डॉल्फिन के बारे में बात चल रही है, ठीक है। चलो अब आते हैं यहाँ पे प्रैक्टिकल। अब है मेन हमारा, ये जरा समझ लो कैसे लिखा हमने। देखो पैसेज को पढ़ने से हमें समझ में आया interesting fact about dolphin. Dolphin के इंटरेस्टिंग फैक्ट हमने यहाँ पे बताया है टाइटल, क्योंकि डॉल्फिन के इंटरेस्टिंग फैक्ट बताया, टाइटल लिखा और हमें टाइटल क्या मिला, interesting fact about dolphin, dolphin के इंटरेस्टिंग फैक्ट। हमने लिखा नोट्स, हमने लिखा फ्रेंडलीस्ट क्रिएचर। डॉल्फिन क्या है, फ्रेंडलीस्ट क्रिएचर है। देखो यहाँ पे दिया है ना, फ्रेंडलीस्ट क्रिएचर है। अब फ्रेंडलीस्ट क्रिएचर है तो भाई क्या, कैसे पता चला फ्रेंडलीस्ट क्या क्या करती है? देखो ये हमें पॉइंट मिले और इनको हमने कैसे लिखा। वन का one, friendly creature in sea, समुद्र में ड्रोनिंग सेलर्स की हेल्प करती है, इंटेलिजेंट क्रिएचर, ये Abbreviation कर दिया, इंटेलिजेंट को आई एन टी एल कर दिया, ठीक है। पहला हमने सब टाइटल निकाला, उसके अंदर ये हमने लिख दिया पॉइंट। फैक्ट अबाउट डॉल्फिन के फैक्ट हमने बता दिए। Their society is more complex, caring for other dolphins, protect the weakest in community, ये हमने लिख दिए। What have scientist suggest, scientist ने क्या सजेस्ट करा है, ये Abbreviation करा है। डॉल्फिन्स हैव लंग, ये भी पैसेज में मिला। Common with each other, more intelligent than man. Threat to dolphin, ये हमने पॉइंट के अंदर पॉइंट निकाली। अब Abbreviation हमने जो यूज करें वो लास्ट में एक्सप्लेन करा दिया, ये भी लिखना है। Abbreviation हमने क्या यूज करे, प्रोटेक्ट को हमने ऐसे लिखा, साइंटिस्ट को ऐसे लिखा, इंटेलिजेंट को ऐसे लिखा और डिस्कवरी को ऐसे लिखा। ये भी हमने लास्ट में मेंशन कर दिया, जिससे कि ये बात क्लियर हो जाए कि आपने क्या एब्रीविएट करा है, किस वर्ड को एब्रीविएट करा है और एब्रीविएट को करने के लिए आपने कैसे लिखा है, ठीक है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। ये तरीका है जिससे आपको नोट्स और टाइटल प्रोवाइड करना है। इस बात की गारंटी एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा, चार नंबर आपको पक्का मिलेंगे।
ये अगर आप बना के आते हैं। दूसरा तरीका ये है कि अगर आपसे ये ना बने और अगर आपसे ये पॉइंट के अंदर पॉइंट, हेडिंग के अंदर सब हेडिंग नहीं बने, तो फिर दूसरा तरीका आप क्या करोगे, मैं यही आपको बताता हूँ। फिर आप ये कर लेना, मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ इजी तरीका। हालांकि मेन तरीका बारहवीं लेवल का यही है। दूसरा ये है जिसमें आप नोट्स लिखने में पॉइंट आप ऐसे लिख लेना, वन टू थ्री फोर, लगातार आप टाइटल सब टाइटल ना लिख के ऐसे भी लिख सकते हो अगर आपसे ये नहीं बने तब, आपसे ये ना बने तब इस कंडीशन में। लेकिन मेन तरीका और फुल मार्क्स लाने का तरीका यही है। ऐसा करोगे तो दो से तीन नंबर आपको मिल जाएंगे, तीन नंबर तक तो मिल ही जाएंगे। तो डायरेक्टली आप ऐसे भी पॉइंट लिख सकते हो। अब ऐसे बनाने के लिए आप करोगे क्या, इस तरीके से बनाने के लिए आप देखो, मैं आपको पैसेज से ही एक्सप्लेन कराऊं तो ऐसा बनाने के लिए जैसे dolphins are regarded as the friendly creature, यहाँ पे रुक जाना, शॉर्ट करके लिखना है आपको। एक पॉइंट आपने लिख लिया, ठीक है। उसके बाद फिर आप दूसरा लिख सकते हैं यहाँ पे, the more we realise that their society is more complex, ऐसा लिख लो। कॉमे तक रुक जाओ, अगर कोई एडजेक्टिव या फिर अगर कोई लिंकिंग वर्ब आया है, कॉमा आया है, एंड आया है, तो उससे आप पहले रुक सकते हैं, स्टॉप कर सकते हैं, मतलब पॉइंट को छोटा करके लिखना है। तो वो डायरेक्टली आप लिख सकते हैं, टॉप टू बॉटम सर्च करके यहाँ से सर्च करते जाना और नीचे तक आप लिखते जाना। ये दूसरा वाला तरीका है, ठीक है। तो बच्चों आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से नोट्स बनाए जाते हैं, बस इसकी प्रैक्टिस करना है। अब आपके पास जो भी पुराना पेपर है, परीक्षा अध्ययन है, परीक्षा बोध है, उसमें आपको क्वेश्चन दिया गया होगा, पैसेज लीजिए notes Making का और उससे प्रैक्टिस करिए और हमें टेलीग्राम ग्रुप पर आप चेक कराइए कि आप कैसे बनाना है। लिखने का तरीका आपका सही होना चाहिए, ठीक है। तो आप जल्दी से हमें प्रैक्टिस करके बताइए कि इस तरीके से आप नोट्स बना रहे हैं, नोटबुक में लिखकर हमें बताइए और टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड करिए, ओके। अभी इसके बाद मैं आपके लिए और भी वीडियो लेकर आऊंगा, मैं आपको और भी प्रैक्टिस कराऊंगा। आज पूरा रिवीजन हम करने वाले हैं और लाइव क्लास भी आज हम लेने वाले हैं। इवनिंग में हम लाइव क्लास भी लेंगे जिसमें मैं आपको सारा रिवीजन एक दिन में पूरी इंग्लिश का रिवीजन आज कराने वाला हूं। बस आज आप हमसे जुड़े रहिए और सीखते रहिए। जो भी आपके कंफ्यूजन है, डाउट्स है, आप कमेंट्स करके बता दीजिए किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। प्रॉपर आज उस टॉपिक पे वीडियो आपको मिलती रहेगी, हम आपको सिखाते रहेंगे, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.